कैसे हैं आप लोग देश अभी मुश्किलों से गुजर रहा है और जिसका वज़ा है कुरोना की महमारी इस लोकडाउन की वज़ा से जो विद्याले बंद हुए हैं आसा है कि आप इस समय में अपने घरों में सुरक्षित होंगे सकुसल होंगे एवं कुरोना की महमारी को हराने में देश की मदद कर रहे होंगे इस महमारी से बचने का एक मात रुपाय है साफ सफाई एवंग भीम भाग से दूरी बनाए रखना अपने हाथों को साबून से धोते रहे एवंग अपने घर के वातावरों को आस पास को साफ रखे साबून से कम से कम 20 सेकेंड तक अपने हाथ को धोना है आपको पता होगा इस सेक्षणिक सत्र की सुरुवात अप्रील से होती है सो अप्रील में इस लॉक्डाउन के मद्धिनेजर बिहार सरकार ने यह निर्णे लिया है कि हम कक्छाओं का संचालन दूरदर्शन और इंटरनेट मुबाइल आप के माध्यम से सुरू करेंगे इसमें हमारा सहयोग दिया है युनिसेफ ने और दूरदर्शन ने एजुकेशनल मिटीरियल्स को मुबाइल पर टीवी पर देख सकेंगे मुबाइल पर देखने के लिए आपको उन नयन एप मेरा मुबाइल मेरा विद्याले डाउनलोड करना होगा और उसके माध्यम से आप सभी तरह के सभी क्लास के सभी विशयों के कंटेंट को देख सकेंगे पढ़ सकेंगे और यदि आपके मन में कोई प्रस्ण हो तो आप उसे उस एप पर पोस्ट कर सकेंगे और हमारे एक्सपोर्ट उसका उस पर उत्तर देंगे अगर आपके पास android mobile या internet नहीं है तो भी घबरानी की कोई जरूवत नहीं है हम लोग अपने educational content को ddbhar पर air करेंगे जहां आप उसे देख कर सीख सकेंगे क्विज में भाग ले सकेंगे और अगर किसी तरह की समस्या हो पढ़ाई संबंधी तो दिये गए नंबर पर आप संपर्क कर अपने संका का समाधान कर सकेंगे तो आएए बच्चों अपने घरों में सुरक्षीत रहते हुए विद्या ग्रहण करें एवं स्वयां को सिक्षित एवं मजबूत बनाएं सुरक्षीत रहें घर पर रहें पढ़ते रहें बढ़ते रहें हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब हमें पता है कि आप अभी के समय में अपने विद्याले को बहुत मस कर रहें हैं इसलिए दूर दर्शन के माध्यम से हम आपके पास आपके विद्याले को लेकर आए हैं जिसमें आपकी कच्षाएं भी लगेंगी तथा आप सब मज़ेदार और प्रेरक कहानिया भी सुन सकेंगे तो बस तयार हो जाईए और हाँ अपने पास अपनी कॉपी एवं कलम रखना ना भूलें इस कच्षा में भी अगर आपके मन में आज के विशे से संबंदित कोई जिग्यासा एवं प्रश्नाएं तो नोट जरूर करते जाना है आज के एपिसोड में हम कच्षा 9 के विज्ञान का एक रोचक पाठ गती के साथ शुरूरात करेंगे जिसके बाद हम गनित में बेलन का प्रिष्टिय छेतर फल निकालना जानेंगे वो भी बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से जिससे की आपको उसका फॉर्मुला रटने की जरूरत नहीं परेगी बिलकुल भी हर वीडियो के बाद हम एक छोटा सा क्विज्ज भी करेंगे उसके बाद हम लोग के बहुत मज़ेतार कहानी देखेंगे जो कहानी है जोती की और कहानी का नाम है प्रेम नगर और शहत का गाओ इस कहानी से हम यभी सीखेंगे कि किसी भी समस्या का समाधान कैसे निकाल सकते हैं हम उसके बाद हम शुरू करेंगे कक्षा 10 की पढ़ाई जिसमें हम गनित का पहला पाठ वास्तविक संख्याओं के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम विज्ञान का पहला पाठ शुरू करेंगे जिसका नाम है रासायनिक अभीक्रियाए एवं समीकरन और इसमें भी हर वीडियो के बाद जो भी आपको पढ़ाया जाएगा उस पर हमें छोटा सा क्वेस करेंगे आप सभी क्वेस के सवालों को अपने कॉपी में नोट कर सकते हैं ताकि बाद में आपको पढ़ने में आसानी हो और हाँ दोस्तो एपिसोड के शुरुआत में आपको यह भी बताया गया था कि आप जो भी समस्याएं आए आज के पाठ को लेकर आज के विशय को लेकर उन सब को भी आप नोट जरूर कीजिएगा तो चलिए आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं हेलो फ्रेंड्स आज हम गती के बारे में पढ़ेंगे जिसको हम मोशन भी कहते हैं आप सभी गती के बारे में तो जानते ही होंगे कहीं भी कोई काम हो रहा हो तो उसमें गती जरूर होती है इसी चीज़ को हम विस्तार में जानेंगे और इस वीडियो में हम तीन चीजों की चर्चा करेंगे तो आईए देखते हैं कि हम किन किन तीन चीजों पे चर्चा करने वाले हैं सबसे पहले हम जानेंगे कि मोशन यानि की गती होती क्या है फिर हम जानेंगे मोशन इन स्टेट लाइन यानि सिधी रेखा मगती और अन्त में हम distance and displacement यानि की दूरी और विस्तापन के बारे में जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं गति के बारे में अब ये motion क्या होता है? सीधे शब्दों में जाने तो अगर कोई object यानि की कोई वस्तो move कर रहा है तो वो motion में है और अगर वो एक जगह पर रुका हुआ है तो उसको हम कहेंगे कि वो rest पर है अब आपके आसपास की वस्तों को देखिए और सोचिए कि वे rest में हैं या फिर motion में देखिए जैसे कि ये बच्चा school जा रहा है तो ये बच्चा motion में है बच्चों आपने कई बार पेड़ से पत्तों को गिरते हुए देखा होगा वो भी motion ही कहलाएगा यानि कि कोई भी वस्तों जो हिल रही हो motion में कहलाती है और कोई भी वस्तों जो इस्तिरह वस्ता में हो वो rest में कहलाती है अब हम motion in state line को समझ लेते हैं सीधे सब्दों में कहें तो अगर कोई वस्तों जैसे कि ए काल सीधी रोड पर चल रही है तो इस ताइप की motion को motion in state line कहते हैं इसलिए जब किसी वस्तों की इस्तिती संदर्व या समय के frame के संबंद में बदलती है तब हम उसे गती में कहते हैं उदहान के लिए जब हम train में बैठे होते हैं तो train के संदर्व में तो हम इस्तिर रवस्ता में होते हैं लेकिन जमीन के संदर्म में हम गती में होते हैं, यानि कि अगर हम चलते ट्रेन में ही हैं, तो ट्रेन में बैठा आदमी हमें इस्तिर दिखेगा, लेकिन अगर हम जमीन पर खड़े हैं, तो चलते ट्रेन में बैठा आदमी हमें गती में दिखेगा, आईए अब हम बात कर लेत कि दूरी और विस्तापन यानि की डिस्टेंस और डिस्प्लेस्मेंट क्या होता है अब जरह यहां देखिए यह बस एक जगह A से चलकर अपनी दूशी जगह B पर जा रही है अब यह अपने रास्ते में कई बार अपनी दिसा बदल रही है तो जो लंबाई बस ने अपनी इस इस रास्ते में कवर की उसे हम दिस्टेंस यानि की दूरी कहेंगे अब मान लेते हैं कि यह बस एक दूसरे रोड से जा रही है जो की डेस्टिनेशन A से B तक सबसे छोटी दूरी में पहुँचेगी अब यह स्टेट रोड A और B की बीच में जिसमें की एक दिसा में वस्त इसमेंट यानि की विस्तापन कहेंगे चलिए एक और उधान देखते हैं मान लीजिए कि आप अपने घर से सुबह चलते हैं अपने स्कूल के लिए जो की चार किलोमेटर दूरी पर है लेकिन स्कूल पहुँचने के लिए आपको काफी घूम के जाना पड़ता है और वो र और घर से स्कूल तक का विस्तापन क्या होगा ये सवाल आप लोग नोट कर लिजिए और घर से सोच के आईएगा हम इस जवाब की चर्चा अगली वीडियो में करेंगे तो आज की इस वीडियो में हमने मोशन, मोशन इनर स्ट्रेट लाइन, दिस्टेंज, एंड डिस्प् देली क्विज, पहला प्रशन, अगर कोई वस्तु चल रही है तो वह डैश में है, आप्शन A, गती में, आप्शन B, स्थिरता, आप्शन C, त्वरन में, और आप्शन D, इन में से कोई नहीं दूसरा प्रशन, वस्तु की स्थिती के लिए किसका होना आवश्यक है, आप्शन A, दिशा, आप्शन B, निर्देश बिंदू, आप्शन C, गती, आप्शन D, A, और B प्रशन 3, निर्देश बिंदू को और क्या कहा चाता है, आप्शन A, मूल बिंदू, आप्शन B, सुरुवाती बिंदू, आप्शन C, स्थिती बिंदू, आप्शन D, इन में से कोई नहीं चौथा प्रशन, इन में से कौन सा गती का उधारन नहीं है, आप्शन A, चलती हुई कार, आप्शन B, प्रित्वी, आप्शन C, दिवार, आप्शन D, दिवार के कन प्रशन पांच, वस्तू की स्थिती किसी वस्तू का डैश दर्शाती है, आप्शन A, दिशा, आप्शन B, निर्देश बिंदू, आप्शन C, स्थान, आप्शन D, इन में से कोई नहीं सही उत्तर हेलो दोस्तों, आज हम लोग बेलन के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जिसे हम इंग्लिश में सिलिंडर बोलते हैं अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये बेलन होता क्या है तो दोस्तों, आप सभी ने पानी की बॉटन देखी होगी और आपके घर में खाना पकाने वाला जो गैस का सिलेंडर है, वो देखा होगा और उस आकार की काफी सारी चीज़े देखी होगी ये सभी बेलन आकार की होती है तो चलिए आज की इस वीडियो में हम बेलन के बारे में कुछ चीज़ों को जानेगे दोस्तों, इस बेलन को देखी है जिसकी उचाई H है और उपनी और नीचली प्रिस्ट वृताकार है चलिए अभी इन वृत को साइड में रखते हैं, अलग रखते हैं ये जो हिस्सा बच गया है इस बेलन का, इसको हम वक्र प्रिस्ट कहते हैं तो इस वक्र प्रिस्ट के अगर हम इस लंबाई को देखेंगे तो आप बता सकते हैं क्या कि ये क्या है ये उस वृत की पडिधी है जिसका मान टू पाई आर होता है अब अगर हम इस वक्र प्रिस्ट को इस प्रकार कारते हैं और इसे खोलते हैं तो ये किसा कारगा हो गया जी हाँ, ये एक आयत है और इस आयत की लंबाई क्या होगी जो उस वृत की पडिधी थी यानि तू पाया और इसकी चौराई क्या होगी जो उस बेलन की उचाई थी जी हाँ, edge तो किसी भी आयत का छेतरफल क्या होता है? किसी भी आयत का छेतरफल होता है उसकी लंबाई गुने में उसकी चौराई यानि L into B तो यहाँ पे इसकी लंबाई जो है वो है टूपाया और इसकी जो चौराई है वो है edge यानि कि उस बेलन की उचाई तो अगर हम इसका छेतरफल निकालते हैं तो वो निकलन के आता है लंबाई गुने में चौराई जो हमें बताता है 2 पाय आर गुने में edge तो यह जो 2 पाय आर गुने में edge निकलन के आया है यह उस बेलन का प्रिष्टिय छेतरफल है अब चलिए दोस्तों हम इस बेलन का कुल प्रिष्टिय छेतरफल निकालते हैं तो कुल प्रिष्टिय छेतरफल निकालने के लिए हमें पहले इन दोनों वृतों को भी यहां लाना होगा अब दोस्तों लुक बता सकते हैं क्या कि इस वृत का जिसकी त्रीजय आर है उसका छेतर्फल क्या होगा तो किसी भी वृत का जिसके त्रीजय आर हो उसका छेतर्फल होता है पाय गुने में आर का वर तो अब यहाँ पे अगर हम इस बेलन को देखे तो इस बेलन में तीन चीजे हैं हमारे पास एक उपड़ी प्रिष्ट जो एक वृत है नीचली प्रिष्ट जो एक वृत है और बीच का आकार तो बीच के आकार का प्रिष्टिय छेतरफल अभी हमने निकाला है जो है 2 pi r गुने में h और उपड़ी और नीजली प्रिष्ट का त्रिजिया है r तो इसका छेत्रफल हमें पता है कि pi गुने में r का वर्ग होगा तो अब चलिए अब अगर हम इसका कुल प्रिष्टिय छेत्रफल निकाले तो हम दोनों वृतों के छेत्रफल को और जो प्रिष्टिय छेत्रफल हमने निकाला था तीनों को अगर हम जोड दे तो वो एक बेलन बन जाता है तो वो हमें दे देगा उस बेलन का कुल प्रिष्टिय छेत्रफल तो दोस्तों वृत का जो छेतरफल हमें निकल के आया वो है पाई गुने में आर का वर्ग जोर बीच का हिस्सा जोकी प्रिष्टिया छेतरफल था वो है तू पाई आर गुने में एच और नीचे वाला प्रिस्ट जो की फिर से एक वृट है जो की है pi गुने में r का वर्ग अब अगर हम तीनों को जोडें तो हमें निकल के आएगा 2 pi r गुने में h प्लस 2 pi r का वर्ग अब अगर हम इसमें से 2 pi r को उभेनिस्ट कर दें तो हमें bracket में बचेगा r plus h यानि किसी भी बेलन का कुल प्रिष्टिय छेतरफल हमें जो निकल के आएगा वो आएगा 2πr गुने में r प्लस h आशा करता हूँ आप लोगों को बेलन के बारे में समझ आया होगा और आप लोग अब जो भी चीज देखेंगे बेलन के आगार की उसके बारे में आप और जान सकेंगे या फिर उसकी अगर आपको उचाई और वृत्र का त्रिजया पता हो तो आप उसका कुल प्रिष्टिय छेतरफल या फिर प्रिष्टिय छेतरफल निकाल सकते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और रोचत विषय के साथ नमस्कार दोस्तों आज हम पाठ प्रिस्टिय छेत्रिफल और आर्तन के कुछ बहु विकल्पिय प्रेशनों के साथ उपस्तित हुए है चलिए देखते हैं हम कुछ बहु विकल्पिय प्रेशनों को हमारा पहला प्रश्ण है निमलिकित में से बेलन का वत्र प्रिस्टिय छेप्रिकल क्या है जो विकल्थ हमें दिये हुए हैं वो कुछ इस प्रकार से हैं 2πr into h plus r दूसरा विकल्थ है 2πr into h plus 2r तीसरा विकल्थ है 2πrh और चौथा विकल्थ है 2πrh माइनस r अब हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे प्रश्ण की करद जो की है निमलिकित में से बेलन का कुल प्रिस्टिय छेप्रिकल क्या है हमारे विकल्थ है 2πr into h plus r दूसरा विकल्थ है 2πr into h plus 2r तीसरा विकल्थ है 2πrh और चौथा विकल्थ है 2πrh माइनस r अब हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे प्रिश्ण की करद जो की है स्विज्ञ 7cm और उचाई 10cm वाले एक बेलन का कुल प्रिस्टिय छेप्रिकल क्या होगा जो विकल्थ हमें दिये हुए है वो है 180 cm वर्ड, 205 cm वर्ड, 105 cm वर्ड और 748 cm वर्ड अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रिश्ण की तरफ जो की है स्विज्ञ 3.5 cm और उचाई 15 cm वाले एक बेलन का वक्र प्रिस्टिय छेप्रिकल क्या होगा हमारे विकल्थ हैं 125 cm वर्ड, 250 cm वर्ड, 500 cm वर्ड, 550 cm वर्ड अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रिश्ण की तरफ जो की है बेलन के आधार का परिमाप क्या होता है हमारे विकल्थ हैं 25R, 3πRH, 4πRH, 25R into H plus R चलिए अब हम देखते हैं कि इन प्रिश्णों के सही उत्तर क्या है हमारे पहले प्रिश्ण का सही उत्तर है C यानि की तीसरा अगल हमारे दूसरे प्रिश्ण का सही उत्तर है A यानि की पहला विकल हमारे तीसरे प्रिश्ण का सही उत्तर है B यानि की चौथा विकल हमारे चौथे प्रिश्ण का सही उत्तर है B यानि की चौथा विकल और हमारे पांचवे क्रिश्म का सही उत्तर है एक यानि की पहला विकलत। धन्यवाद। कोरोना से डरे नहीं, एहतियाद बरते। वैसे तो स्वक्ष्टा और व्यक्तिकर साफ सफाई हर समय जरूरी है। लेकिन अभी कोरोना महामारी फैलने के दौर में यह एकदम आविश्यक हो गई है। बस यह जानने की जरूरत है कि साफ सफाई करने के दौरान आप किन बातों के प्रती विशेश तोर पर सजग रहें। आईए इसे बिंदुवार समझ लें। हाथ को अच्छी तरह से साबुन पानी या हैंडवाश से कम से कम 20 सेकंड तक दोएं। या अलकॉहल साइनिटाइजर से साफ करें। होटल या किसी कार्यालय में जाएं तो वहां उपलब्ध हैंडवाशिंग प्रोटोकॉल के अनुसार अपने हाथों को साफ करें। कोरोना संक्रमित या कोरोना संदिग व्यक्ति या खास छीक रहे व्यक्ति से कम से कम 1 मीटर की दूरी बनाये रखें। भीड़भाड में मास्क लगाये रखें या मू नाक को ढख कर रखें। यदि घर में कुरोना संक्रमित व्यक्ति क्वारंटाइन में है तो उसके व्यक्तिगत उप्योग की चीजों जैसे बर्तन, ग्लास, कप, तौलिया, बिस्तर का इस्तमाल न करें, फर्ष और अन्य सैतों को घर्स में रोजाना प्रयोग किये जाने वाले ब्लीच घोल या फिना नियमित आने वाले घरिलू समान जैसे दूद, अख़वार, इत्यादी के लिए सुरक्षात्मत तरीके अपनाएं, बस, ट्रेन, ऑटो, टैक्सी, दुकान के काउंटर के संपर्क में आने पर भी एतियार भरतें, जनहित में जारी, राजिस्वास समिती बिहार, अधिक जा आनकारी के लिए संपर्करे, टोल फ्री नंबर, एक शोनने चार, आएए बचों, देखते हैं जोती की एक कहानी, प्रेम नगर और शहद का गाउं बतलाओ, एक दिन में नहीं आता है, उसके लिए लड़ना पड़ता है, अपनों से और अपने सपनों से, मेरा भी एक सपना था, और फिर दिल्ली से लड़के वाले आये हैं, जोती को बुलाओ, जोती चली गई, मेरी बेट्टी को वापस ला दीजे, कुछ तो गड़बड है मैं बी कीपिंग सीखना चाहती हूँ, क्लाइमिट चेंज की वज़ा से, दुनिया बरबाद हो रही है, किसी को तो पहल करनी होगी, ये इतना आसान नहीं है हाँ, सब तुमारे का है हमें सीखना होगा, उन लोगों से जो इस काम को जानते है अरे, ये हमारा फोन भी नहीं उठा रही है आपकी चिट्टी आई है नमस्कार पावन, मेरा नाम आमेर है मैं जोती के साथ स्कूल में पढ़ने वाली जरीन और अमीना का पता हूँ आपकी तरह मेरी भी बेटी है इसलिए आपको ये बताना जरूरी है कि जोती हमारे साथ जार्खन में दुरक्षित है तुम देखना, जोती हमारा नाम रौशन करेगी जोती? पताजी, इस गाउं को बरबाद होने से रोखने के लिए मेरे पास एक सल्यूशन है मुझे तुम पर गर्व है जोती मेरी बेटी वापस आ गई है प्रॉब्लम कितनी भी बड़ी हो उन्हें सुलजाने की हिम्मत होनी चाहिए आखिर यही तो करता है एक व्यावसाई हाँ, मैं एक आंत्रप्रनर हूँ जो प्रेम नगर और शेहत के गाउं नाम की जगह पर रहती हूँ तो आईए हमारे साथ और इस रेवल्यूशन में जुड़ जाईए प्रेम नगर और शेहत का गाउं पाच दिन का प्रोजेक्ट है आप इसे चार-चार के सम्हूं में जाकर पूरा करेंगे पहला दित शेत्रशोद मधुमक्खी पालग के पास जाए उनसे उनके कौशलों के बारे में पूछे मधुमक्खी का जीवन कितना होता है शेहत की जानकारी व्यापार की जानकारी वे अपनी मधुमक्खीों के साथ कहां कहां जाती है नोट्स बनाना और फोटो लेना ना भूले दूसरा दिन खेत में जाकर रीसर्च किसानों से जाकर पूछे कि वे क्या उगाते है क्या वे जैविक खाद का प्रयोग करते है और क्या उन्हें लगता है कि मधु मख्यों से उन्हें फाइदा होगा तीसरा दिन बाजार में जाकर शोध उन दुकानों में जाईए जहां शेहद बिकता है वहाँ जो जो कम्पनियों के शहद बिक रहे है उनकी सूची बनाईए देखिए कि शहद की बर्नी प्लास्टिक की है या कांच की उनकी कीमत कितनी है देखिए उसमें क्या क्या है और हाँ फोटोस खीचना ना भूले चौथा दिन आप अपने समहूं के साथ सोचे कि क्या खुछ और शोद करना जरूरी है और अगर है तो वहाँ जाईए आप क्रशी विज्ञान के इंद्र जा सकते है या जैविक किसान से मिल सकते है या जैविक खेच जा सकते है पाँच वा दिन अपनी व्यापार की योजना लखिए सब साथ मिलकर अपना रीसर्च प्रोजेक्ट कम्प्लीट करे और उसे चेक करने के लिए अपने शिक्षक को दे ये करने के बाद दूसरी कहानी देखिए पढ़िए और सीखिए क्योंकि यूवा ओद्यमी कभी रुखते नहीं है नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वास्तविक संख्याएं जिसको इंग्लिश में रियल नंबर्स कहते हैं तो ये वीडियो है वास्तविक संख्याएं का पार्ट वन चलिए देखते हैं पार्ट वन में हम क्या पढ़ेंगे यूकलिट विभाजिन प्रमेइका तो चलिए थेरम देखते हैं एक यूकलिट विभाजिन प्रमेइका का प्रमे एक दशमलव एक यूकलिट विभाजिन प्रमेइक दो धनात्मक प्रुनाग एक और बी दी रहने पर एसी आद्वीतिय पुर्ण संख्याएं Q और R विद्यमान है कि A बराबर B क्यू जमा R हो जहां पर R 0 से बड़ा या बड़ाबर है तथा R B से छोटा है इसका अर्थ है कि कोई भी दो कुर्णांक दिया हो धनात्मक पुर्णांक तो हम ऐसी दो संख्याएं निकाल सकते हैं Q और R जिससे A बराबर B क्यू जमा R एक जो समी करन है वो सेटिस्फाई करेगा और R जो है R यहाँ पर शेश्फल रशाता है R 0 से बड़ा होगा या बराबर होगा और R B से छोटा होगा यूकलिट बिभाजिन अल्गोरिफम दो धनात्मक पुर्णांकों का HCF परिकलिप करने की एक तक्नीक है यानि HCF निकालने के लिए हम यूकलिट बिभाजिन अल्गोरिफम का प्रयोग करते हैं आपको याद होगा कि दो धनात्मक पुर्णांक A और B का HCF सबसे बड़ा धनात्मक पुर्णांक D है जो A और B दोनों को बिभाजित कहता है मतलब HCF इसको हम इंगलिश में Highest Common Pactor कहते हैं वो दो संख्याओं का वो सबसे बड़ा धनात्मक पुर्णांक होता है जो दोनों ही संख्याओं को उन रूप से बिभाजित करता है दो धनात्मक पुर्णांकों मालनी C और D जहां C, D से बड़ा है का HCF प्राप्त करने के लिए नीचे दिये हुए चर्णों का अनुसरत करता है यानि ये वो सारे स्टेप्स हैं वो चर्ण हैं जिनका हम प्रयोग करते हैं दो धनात्मक पुर्णांकों का HCF दिकाता है स्टेप 1, C और D के लिए यूकलिट विभाजन प्रमेई का का प्रयोग दीजिए इसलिए हम इससे Q और R ज्याद कर सकते हैं कि C बराबर D क्यू जमा आर वो जहां C दोनों संख्याओं में से बड़ी संख्या है बराबर D छोटी संख्या Q थाजट जमा आर शेश्वल जो शीश्वल है मों 0 से बड़ा या बराबर होगा तथा ये शेश्वल D से छोटा होगा चड़न 2 यानि Step 2 यदि R जीडो के बराबर है यहाँ पर हमारे पार दो केस ही जाते हैं या R 0 के बराबर होगा या R 0 से बड़ा होगा तो यदी R0 के बराबर है, तब D पुर्णा को C और D का HCFL और यहीं पे हमारा हल प्राप्त हो जाए गुजरा केस, यदी R0 के बराबर नहीं है, तो D और R के लिए Euclid विभाजन प्रमेरिका का फिर से प्रयूप कीजिए स्टेप 3, इस प्रक्रिया को तब तक जारी रखे, जब तक सेश्वल 0 ना प्राप्त हो जाए इसी स्थिती में प्राप्त भाजक ही वांचित HCF होगा चले एक प्रशन देखते हैं 4, 0, 5, 2 और 1, 2, 5, 7, 6 का HCF यूकलिट विभाजन अल्गोरिफम का प्रयोग करके ज्याद कीजिए हल, पहला चरण यहाँ पे 1, 2, 5, 7, 6 बड़ा है 4, 0, 5, 2 से तो हम 1, 2, 5, 7, 6 और 4, 0, 5, 2 पर यूकलिट विभाजन प्रयोग करेंगे और हमें प्राप्त होगा 12,576 बराबर 4,052 गुने में 3 जमा 420 चले देखते हैं यह हमने कैसे प्राप्त किया पाग का साइन बनाएंगे जो इन दोनों में से बड़ी संख्या है उसको भाज्य के रूप में लिखेंगे तथा जो छोटी संख्या है उसको भाज्य की जगल लिखेंगे और इसको भाग देंगे तीन बार में यह आएगा 12,156 तो घटाने पर हमें 6,420 प्राप्त क्यूंकि 6,420 0 के बराबर नहीं है इसलिए हम 4,052 और 420 के लिए युकलिट प्रामेइका का प्रयोग करके निम्नलिखे प्राप्त कर सकते हैं देखते हैं अब हम इसके आगे अगला स्टेप कैसे नहीं है ये हमारा पिछला आंसर है दूसरा हम भाब का साइन फिर से बनाएंगे तथा 4052 जो की पिछले स्टेप पर भाजक था उसको हम भाज्य की तरह यहां लिखेंगे तथा 420 जो पिछले स्टेप में शेशफल था उसको हम भाजक की रूप में लिखेंगे तो हर बार हमें ये इसी प्रकार करना है भाजक को भाज्य की तरह लिखना है तथा शेशफल को भाजक की तरह लिखना है फिर हम इसको दुबारा भाग करेंगे नौ बार में ये आता है 3780, घटाने पर शेशफल प्राप्थ होगा 272, क्यूंकि शेशफल 272 जीरो के बराबर नहीं है, तो हम 272 तथा 420 में दुबारा से युकलिट विभाजन प्रमेइका का प्रयोग है। तो नए भाजक 420 और नए शेशफल 272 को लेकर युकलिट प्रमेइका का प्रयोग करेंगे, इससे हमें प्राप्थ होगा 420 बराबर 272 उन्हें में एक जमा 148, इसमें हम फिर 420 को भाजे की रूप में लिखेंगे तथा 272 को भाजक की रूप में लिखेंगे, तथा एक आया हमारा भागफल, इसको भाग देने पर शेशफल प्राप्थ होता है 149, नए भाजक 242 और नए शेशफल 148 पर युकलिट बिभाजन प्रमेइका का फिर से प्रयोग करेंगे, और ये हम तब तक करते रहेंगे, जब तक की हमारा शेशफल 0 नहीं जादा, अब 148 और 272 को ल 148 भाजक प्राप्थ हुआ है तथा शेशफल 124 प्राप्थ हुआ है, जिस पर हम फिर से युकलिट बिभाजन प्रमेइका का प्रयोग करेंगे, इससे ये आएगा 148 बराबर में 124 गुने में एक जमा चाप्थ, और नए भाजक 124 और नए शेशफल 24 पर युकलिट प्रम प्रमेइका का प्रयोग फ्रेसे करेंगे, और इससे हमें मिलेगा 124 बराबर 24 गुने में 5 जमा चाप्थ, अब नए भाजक है 24 और नए शेशफल है 4, इस पर हम युकलिट बिभाजन प्रमेइका का प्रयोग करेंगे, क्योंकि ये लास्ट स्टेप है, इसलिए इसको डिट 24 प्राप्थ होगा, यानि इस स्टेप पर हमारा जो उत्तर है, जो शेशफल है, वो 0 आता है, क्योंकि अब शेशफल 0 के बराबर आ चुका है, तो इस स्टेप पर जो हमारा भाजक है, यानि की 4, वो इस प्रशन का उत्तर है, यानि 4052 तथा 12576 का HCF 4 है, इस वीडियो में ह हम देखेंगे अंक गनित की अधारबुत प्रमे, भाज्य संख्या की परिभाशा तथा HCF और LCM सकतरत्लिक कक बा writer is a ट authentic, जैसमों भाजक है, आ के बत्यां आ इस लाज़ है, यानि की अपत्त प्रίका है, जैसे हम झाले रज़ग कि अधुक टका हुआए आ फ currents, मैसलों ज सीख्या का दिए राजू जरा इधार आना ये बताओ कि इस्कूल से ड्रेस के पैसा मिला की नहीं? मिल गया, पिछले हपता मिल गया और छात्रविर्ती? चच्चा, उन तो अब खाता में ही चला आता है अरे वाह, इस हपता इसको खुब पता है पर इस पता है, तुम्हारा लड़का इस्कूल में काका सीखता है ये हसने का नहीं, सोचने का वक्त है सिर्फ बैट हाथ में दे देने से कोई सची नहीं बन जाता उसी तरह ड्रेज सिल्वा कर, पहना कर, अस्कूल भेज देने से पिंटू हुनहार नहीं बन जाएगा अब जरूरत है कि माता-पिता बच्चे इस्कूल में क्या सीख रहे हैं, उस पर ध्यान दे तभी वक्त के साथ ये भी आगे बढ़ेंगे और हम भी चाचा, हम तयार हैं, क्या आप तयार हैं? आईए, हम मिलकर अपने बच्चों के भविश्य को एक नई उडान दे आज हम पूछेंगे, तो कल ये सिखेंगे आईए, जाने, कोरोना वाइरस या कोविड नाइंटिन से बच्चाव के लिए हाथ दोने की प्रक्रिया सबसे पहले हम पानी लेंगे, हाथ को भी गोएंगे, फिर हम साबुन लेंगे, जाग बनाएंगे जाग बनाने के बाद, अच्छे से हाथ दोने के लिए हमारे आठ चरण है जिसमें सबसे पहला चरण, दोनों हातेलियों को गोला करते हुए, हम रगड़ेंगे दूसरा चरण, इसमें हम बाय हाथ की हतेली, दाय हाथ की हतेली के उपर रखे उंगलियों को फसाते हुए रगड़ेंगे, इसी पकार दूसरे हाथ में दोराएंगे, तीसा चरण इसमें हम दोनों हाथों की हत उंगलियों को फसाते हुए रगड़ेंगे, चौथा चरण जिसमें हम बाएं हाथ के अंगुठे को दाएं हाथ से पकड़ेंगे और गोल करते हुए रगड़ेंगे इसी पकार हम दूसरे हाथ में इसे दोराएंगे कि पांचवा चरण इसमें हम दोनों हाथो के उग्लियों को इस पकार फसाएंगे और इसे उप्प-नीचे रगड़ेंगे छटा चरण जिसमें हम हत्तेली में हम दाई हाथ के उंगलियों को गोल करते हुए रगड़ेंगे इसी पकार हम दूसरे हाथ में भी इसे करेंगे साथवा चरण जिसमें हम कलहाई को रगड़ेंगे नीचे की तरफ इसी पकार हम दूसरे हाथ में भी दोराएंगे आठवा चरण हम पानी से सावन को धोएंगे यह प्रक्रिया हम 20 सेकेंड तक अच्छी तरह से करेंगे फिर हम किसी साफ टावल और टिशू से हातों को पोच लेंगे नमस्कार दोस्तों आज जो हम अध्याय करने जा रहे हैं उसका नाम है रसायनिक अभिक्रियाएं एवं समिकरत तो चलिए जानते हैं कि इस अध्याय के पहले भाग में हम क्या क्या जानने वाले हैं सबसे पहले हम बात करेंगे रसायनिक पदलाव के बारे में इसके बाद हम जानेंगे रसायनिक अभिक्रिया को और अंत में हम बात करेंगे रसायनिक समीकरन के बारे में तो चलिए अध्याय को शुरू करते हैं रसायनिक बदलाव को जानते हुए कुछ परिष्थितियां दी गई हैं इन्हें ध्यान से देखिए क्या होता है जब हम गर्मी के मौसम में दूद को खुला छोड़ देते हैं आपने ध्यान दिया होगा कि दूद को गर्मियों के मौसम में खुला छोड़ने पे वो दही में बदल जाता है इसके अलावा अगर हम लोहे की वस्तु को आर्दवायू मंडल में खुला छोर दें तो क्या होता है आपने ध्यान दिया होगा कि लोहे की जो वस्तुएं होती हैं उन पे एक पतली सी भूरे रंग की परत आ जाती है जिसे हम आम भाशा में कहते हैं कि लोहे में जंग लग गया है इसके अलावा जब हम भोजन को पकाते हैं तो आपने ध्यान दिया होगा कि उसमें कई तरीके के बदलाव आते हैं तो अगर हम इन तीनों बदलावों की बात करें जिन्हें हमने अभी देखा तो हमें एक बात पता चले ही कि इन सभी परिस्थितियों में प्रारंभिक वस्तु की प्राकिर्ती तथा फहचान कुछ न कुछ बदल गई है जैसा की धातु की बात करें तो धातु में बाद में एक परत आ गई थी जो भूरे रंग की थी दूद की बात करें तो वो दही में बदल गया था और भोजन में कई तरीके के बदलाव आने के बाद वो पक गया था ये जितने भी बदलाव थे ये सभी रसाइनिक बदलाव थे और ये हमें बताते हैं रसाइनिक अभिक्रिया के बारे में वो किस तरह से? जब भी भी कोई रसाइनिक परिवर्तन होता है तो हम कह सकते हैं कि एक रसाइनिक अभिक्रिया हुई है तो सवाल ये आता है कि आखिर रसायनिक अभिक्रिया का वास्तिविक अर्थ है क्या तो चलिए जानते हैं कि रसायनिक अभिक्रिया क्या होती है रसायनिक अभिक्रिया में एक या अधिक पदार्थ आपस में अंतरक्रिया करके परिवर्थित होते हैं और एक या अधिक भिन रसायनिक गुन वाले पदार्थ को बनाते हैं जैसा कि हमने अभी इन तीनों परस्थितियों में देखा था कि धातु जो था वो बदल गया था और भूरे रंका हो गया था जो दही थी वो दूद से बनी थी और जो हमारा भोजन था वो पग गया था एक और उधारन देखें तो मैगनीशियम विबन को जब हम जलाते हैं तो वो मैगनीशियम ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है ये भी एक रसायनिक भिक्रिया है अब यहां तो हमें बता दिया गया कि ये रसायनिक भिक्रिया है पर किसी क्रिया को देखकर हमें पता कैसे चलेगा कि वो रसायनिक है या नहीं है ये पता करने के लिए जितनी भी रसायनिक भिक्रिया होती है उन सभी के कुछ संकेत होते हैं चलिए जानते हैं कि वो संकेत क्या है जिनसे हमें ये पता चलेगा कि जो क्रिया हुई है वो रसाइनिक है या नहीं सबसे पहला है अवस्था में परिवर्दन जैसा कि हम जानते हैं कि तीन तरीकी की अवस्था होती है ठोसवस्था, द्रववस्था और गैसवस्था तो मान लीजे कि कोई तत्व ठोसवस्था में था और क्रिया के बाद वो द्रववस्था या फिर गैसवस्था में परिवर्तित हो गया तो हम कह सकते हैं कि जो क्रिया हुई है वो रसाइनी का भी क्रिया है दूसरा है रंग में परिवर्तन अगर किसी तत्व के रंग में परिवर्तन होता है तो जिस कारण से वो परिवर्तन होगा हम कह सकते हैं कि वो एक रसाइनिक अभिक्रिया है तीसरा है गैस का निकास या उत्सर्जन अगर किसी कारणवश किसी तत्व से किसी गैस का निकास होना शुरू हो जाता है तो हम कह सकते हैं कि जो बदलाव हुआ है वो एक रसाइनिक बदलाव है और आखरी में हम बात करेंगे तापमान में परिवर्तन की अगर किसी तत्व के तापमान में परिवर्तन आता है तो जिस कारणवश वो परिवर्तन आया है वो भी एक रसाइनिक बदलाव होगा ये तो थी रसायनिक बदलाव की बात अब मान लीजिये कि आपको इन बदलाव को लिखना हो तो आप किस तरीक से लिखेंगे तो चलिए जानते हैं रसायनिक समीकरन के बारे में उधारन लेते हैं मैगनीशियम विबन वाला जहां पर मैगनीशियम विबन ऑक्सीजन के साथ जब रसायनिक अभिक्रिया करती है तो मैगनीशियम ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाती है इसने कुछ इस तरीके से लिखा जा सकता है मैगनीशियम प्लस्त में ऑक्सीजन जिससे हमें मिलता है magnesium oxide अब इसे फायदा क्या होगा अब हमें पूरा नहीं लिखना परेगा कि magnesium oxide ने oxygen के साथ अभिक्रिया करके magnesium oxide बनाया अब हम उसे बहुत छोटे में लिख सकते हैं magnesium, जमा में oxygen उसे हमें मिलता है magnesium oxide तो हमने पूरी अभिक्रिया को बहुत ही sense shape में लिखा है अब यहाँ पर हमने शब्दों का use किया है जैसे कि magnesium और oxygen क्योंकि यहाँ पर सब्द का इस्तिमाल किया गया है तो इस तरीकी की समिकरन को हम कहते हैं सब्द शमिकरन तो चलिए जानती हैं कि इस वीडियो में हमने क्या-क्या जाना सबसे पहले हमने बात करी रसायनिक पदलाव के बारे में जहाँ पर हमने कुछ उधारन लिये थे जैसे कि दूद का दही में परिवर्तन या फिर लुहे के उपर जंग लगना या फिर भोजन का पकना उसके बाद हमने बात करी रसायनिक अभिक्रिया के बारे में जहां पर हमने ये जाना कि रसायनिक अभिक्रिया में जो तत्व होता है उसकी प्रकृती बदर जाती है और एक भिन प्रकृती वाले तत्व का निर्मान होता है उसके बाद हमने बात करी रसाइनिक समीकरन के बारे में जहां हमने ये जाना कि रसाइनिक अभिक्रिया को शंशेप रूप में किस तरीके से लिखा जा सकता है चलिए आप जानते हैं कि अगली वीडियो में हम क्या जानने वाले हैं अगली वीडियो में हम बात करेंगे रसायनिक समीकरन को किस तरीके से लिखा जा सकता है उसके बारे में उसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि इन रसायनिक समीकरन को संतुलित किस तरीके से किया जा सकता है और इन्हें संतुलित करने का महत्व क्या है धन्यवाद कि लुड़ एग, क्षेल, हुआ हुआएगा ठाहुआ बड़ा हुआ कि नभिली पाल कि लिए्टा प्टोचा है। कोरोना वायरस जैसी महामारी से बचाओं के लिए देश भर में लॉकडाउन है बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए विद्ध्यालय बंद किये गए हैं इस परिस्तिती में आपका मोबाइल ही आपका विद्ध्यालय बन सकता है जी हाँ बिहार सरकार के शिक्षा विभागने युनिसेफ और इकोवेशन के साथ मिलकर उन्नयन एप मेरा मोबाइल मेरा विद्ध्यालय की शुरुआत की है इस एप पर आप कक्षा 6 से 12 तक के पार्टिक्रम को पढ़ सकते हैं सिर्फ पढ़ ही नहीं सकते बलकि आपको पढ़ते समय अगर किसी भी तरह की कोई परिशानी आती है या फिर मन में कोई सवाल आता है तो इस एप पर आप अपने सवाल भी पूछ सकते हैं जिसका जबाब उस विशे के विशेशक द्वारा दिया जाएगा तो प्लेइ स्टोर से अभी डाउनलोड करें उन्नायन एप मेरा मोबाइल मेरा विद्याले और अपने मोबाइल से ही अपने विद्याले का अनुभाव पाएं वो भी बिलकुल निशुलक, घर पर रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्त रहें, पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें, क्योंकि चाहे कोई भी स्तिती हो, शिक्षा हर बच्चे का अधिकार है, बिहार शिक्षा परियोजना की एक पहल क्योंकि सुनो सखियो मेरे मन की आवाद आओ बताओ उस बल की बाद सुनो सखियो मेरे मन की आवाद आओ बताओ उस बल की बाद जाने हम अपने तन की बाद ओधो काज से हुता है विकास बेटियां खिलती कलीयों के समाद बेटियां खिलती कलीयों के समाद खिलती कलीयों खिलती कलीयों के तन की अग्लती कलीयों आओ हम जाने अपने शरीर को इश्वर ने दिया है सुन्दर उपहर जो आओ हम जाने अपने शरीर को पह भी बढ़ता है साच में ढ़लता है बच्चियां बढ़ती है किशोरियां बनती है किशोरियां फिर नारी बनती है नारी बढ़ती है गढ़ती है सारा संसा गड़ती है सारा जन्सा सुनो संखियों मेरे मन की आवाद आओ बताओ उस पल की बाद जाने हम अपने तन की बाद बताओ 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 आशा करता हूँ कि आज के एपिसोड में आपको जो भी बाते बताई गई हो जो भी पाठ पढ़ाया गया हो जो भी विशह पढ़ाया गया हो उसे आप अच्छे से समझ पाई होंगे और ज़रूरी बातों को अपने कॉपी में नोट भी कर लिया होगा आपको एपिसोड के शुरुआत में भी बोला गया था कि अपने सवालों को भी नोट कीजिएगा जो भी शंकाएं आएंगी अब आप इन सवालों को उन्नयन एक पर पोस्ट करके अपना जवाब पा सकते हैं और यदि आपके पास मुबाइल या इंटरनेट की सुविधा नहीं है तो कोई बात नहीं आप स्क्रीन पर जो नंबर दिये गए हैं वो नोट कर लिजिए दो नंबर है पहला है नौ साथ सुन्य नौ पांच एक नौ नौ दो नौ और दूसरा नंबर है नौ शुन्य दो पांच पांच नौ दो चार साथ पांच आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं ईमेल आइडी भी नोट कर लिजिए बिहारुन्यन आट जीमेल डाट कॉम विहारुन्यन आट जीमेल डाट कॉम तो दोस्तों मिलते हैं अगले एपिसोड में जिसमें हम कुछ और रोचक पाठ को पढ़ेंगे जिसमें कक्षा 9 के भी पाठ होंगे, 10 के भी होंगे और जैसे आज हमने जोती के बारे में एक कहानी सुनी वैसे ही एक और मज़ेदार कहानी के साथ मिलेंगे आज के एपिसोड में इतना ही घर पर रहें, सुरक्षित रहें और पढ़ते रहें बाई बाई दोस्तों